तो दोस्तों, स्टॉक मार्केट में दो चीजें चाहिए होती हैं पैसा कमाने के लिए। पहली चीज तो होती है कि आप सही स्टॉक बाय कर रहे हो और दूसरी बात ये होती है कि आप उसको सही प्राइस पे बाय कर रहे हो। इन दोनों चीजों को अगर आप कंबाइन कर लेते हो तो आप बहुत ही सही Investor बन चुके हो और बहुत सही इन्वेस्टमेंट करके आप बहुत पैसा कमा सकते हो। पर होता क्या है, हम लोग ये सब कर नहीं पाते हैं, हमारे पास ना तो टाइम होता है और ना इतनी नॉलेज होती है। और इस चीज को कवर अप कर दिया गया इस smart beta etf में जो नया लॉन्च होने वाला है। और इस ETF का एनएफओ ऑलरेडी लॉन्च हो चुका है, 15-20 दिन मान लो उसके बाद इसका ETF भी लॉन्च हो जाएगा। उसका ETF का क्या नाम होगा वो मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, फर्स्ट कमेंट में दे दूंगा जैसे ही उसका ETF का नाम आ जाएगा। और राइट now ये जो इंडेक्स है एक्चुअली निफ्टी के एक इंडेक्स के ऊपर बेस्ड है और इसमें कंसंट्रेशन कहाँ दी गई है, वैल्यू के ऊपर। वैल्यू इन्वेस्टिंग एक ऐसी चीज है जिससे आप सही प्राइसेस पर बाय करोगे वो वाले स्टॉक्स जो एक्चुअली फंडामेंटली बहुत स्ट्रांग है। इसके ऊपर बहुत सारे इन्वेस्टर्स ने बहुत सारी बातें कर रखी हैं। अगर आप मोटा-मोटा देख लें तो वारन बुफे जी ने कहा है कि price is what you pay and value is what you get, right. क्योंकि आपने तो पैसा देना है, आपको बदले में जो वैल्यू मिलेगी वो वैल्यू मैटर करती है। आप वो वैल्यू जो ले रहे हो, आप उस स्टॉक की, आप उसको सही प्राइस पे उसकी वैल्यू ले पा रहे हो कि नहीं ले पा रहे हो। A great company is not a great investment if you pay too much for the stock. चाहे जितनी मर्जी अच्छी कंपनी में आप पैसा लगा रहे हो, अगर आपने प्राइस नहीं सही चुना तो फायदा कोई नहीं है, because हो सकता है कि आगे आने वाले टाइम में बहुत ज्यादा टाइम लग जाए कि वो आपको अच्छे रिटर्न्स दे। पर अगर आपने उसको इस प्राइस पे बाय किया है कि जो इसकी इंट्रिंसिक वैल्यू है, प्राइस जो है स्टॉक का उससे कम है। इंट्रिंसिक वैल्यू क्या होती है कि जो स्टॉक की एक्चुअली वैल्यू निकाली जा सकती है, चाहे वो बेस्ड ऑन उसका जो फ्यूचर है, जो उसमें आने वाले टाइम में जो रिटर्न्स आ सकते हैं, उसके बेस पे एक इंट्रिंसिक वैल्यू हम अज्यूम कर लेते हैं, उससे अगर प्राइस कम होता है। अब ये सारी चीजें हम खुद नहीं कर पाते, इसीलिए हमारा जो फायदा होने वाला है वो smart beta etfs में इन्वेस्ट करके होने वाला है। The best foundation for a successful investment और a successful investment career is value. Again, value investing is an approach to stocks that is as close as it gets to an golden rule. There is only one intelligent form of investing, figuring out what something's worth and see if you can buy it at or below that price. It's all about value. तो बहुत सारे जो बड़े-बड़े Investor हैं उन्होंने यही बात कही है। अब इस वैल्यू इन्वेस्टिंग के ऊपर जो ये ETF आने वाला है, इसका नाम है nifty 200 value 30। तो टॉप के जो वैल्यू बेस्ड स्टॉक्स है 30 स्टॉक्स, वो निकाले जाएंगे 200 निफ्टी के स्टॉक्स में से। इसका मतलब आप ये कह लो कि क्रीम क्रीम निकाली जाएगी। और ये जो स्टॉक्स हैं इनमें अगर हम पैसा लगाते हैं तो हम उन स्टॉक्स पे एक्चुअली पैसा लगा रहे हैं जिनका आज प्राइस बहुत कम है लेकिन वो फंडामेंटली स्ट्रांग है। तो ये सारी चीजें कंबाइन करके हमारा ये जो smart beta है, प्लस हम और जो स्मार्ट बीटाज में पैसा लगा रहे हैं, चाहे हम मोमेंटम वाले ETF में लगा रहे हैं, क्वालिटी में लगा रहे हैं, तो ये सब हम कंबाइन कर लेते हैं तो हमारी डाइवर्सिफिकेशन बहुत हो जाती है। तो आज हम इस वीडियो में देखेंगे कि ये जो ETF है इसमें क्या-क्या और फीचर्स हैं, कैसे इसमें वैल्यू का स्कोर कैलकुलेट होता है, कैसे इसमें रिटर्न्स आए हैं पास्ट में, और हमें इसमें इन्वेस्ट करना चाहिए या नहीं करना चाहिए।
तो आईसीआईसीआई प्रूडेंशियल का ये ETF होने वाला है और उन्होंने ऑलरेडी इसके ऊपर अपना म्यूचुअल फंड ऑलरेडी लॉन्च कर दिया है। तो ये जो फिगर है यहाँ पर हम ये देखते हैं कि एक्चुअली कॉन्सेप्ट क्या है। कॉन्सेप्ट ये है कि निफ्टी के 200 जो स्टॉक्स हैं उनमें से एक वैल्यू स्कोर किया जाता है कैलकुलेट। ये जो वैल्यू स्कोर होता है इसके बेस पे टॉप 30 वैल्यू के स्टॉक्स बनाए जाते हैं। अब आप यह देखो कि ये जो वैल्यू का स्कोर बनाते हैं इसमें हम ये मान के चलते हैं कि जो भी उसकी कैपिटलाइजेशन है, यानी पूरी मार्केट में कोई भी स्टॉक जो है उसकी टोटल कैपिटलाइजेशन कितनी है, टोटल जो नंबर ऑफ स्टॉक्स है मल्टीप्लाई बाय प्राइस, इसको कहते हैं कैपिटलाइजेशन, जिसके ऊपर large cap, small cap, mid cap ये बनाए जाते हैं, कैटेगरीज ऐसे बनाई जाती हैं। उसमें से इस चीज को वेटेज दी जाती है कि जो लार्ज कैप के स्टॉक्स हैं उनको ज्यादा वेटेज मिलती है, उसके बाद मिड कैप और उसके बाद स्मॉल कैप। तो इसका फायदा ये होता है कि हमारा जो ये ETF है इसकी वॉलेटिलिटी भी कम हो जाती है। अब ये जो टॉप 30 स्टॉक्स फाइनली बनते हैं उनमें वेटेज कैसे कैलकुलेट की जाती है कि वेटेज के लिए देखा जाता है कि 5% से ज्यादा वेटेज ना हो किसी भी पर्टिकुलर ETF की, या फिर जिस इंडेक्स में से इसको निकाल रहे हैं उस इंडेक्स में उसकी जो भी वेटेज है उसकी 5 टाइम्स, मैक्सिमम 5 टाइम्स, इन दोनों में से जो भी कम वैल्यू है उसके ऊपर इसकी वेटेज देखी जाती है। तो ये फंडामेंटल कॉन्सेप्ट है इसका वैल्यू स्कोर के पीछे का। लेकिन वैल्यू स्कोर में और भी कुछ चीजें हैं जो इसको देखने के लिए, कैलकुलेट करने के लिए यूज करते हैं। तो इस स्लाइड में मैंने सारी इंफॉर्मेशन गैदर कर ली है इस ETF को लेके, जो भी इसमें वैल्यू स्कोर कैलकुलेट करने के लिए, इसको वैल्यू स्कोर को जेड स्कोर भी कहते हैं, इसको जो कैलकुलेट करने के लिए जो जो इनपुट चाहिए इसके बेस के ऊपर ये जो ETF है इसको, इसका जो इसके बेस के ऊपर जो इस ETF में स्टॉक्स है वो डिसाइड होते हैं। अब क्या-क्या फैक्टर्स होते हैं कवर। सबसे पहले तो अर्निंग टू प्राइस रेशो। अब आपने प्राइस टू अर्निंग रेशो सुना हुआ है जिसको पीई रेशो कहते हैं, राइट, उसका उल्टा है ये। अब इसमें क्या होता है कि जो अर्निंग टू प्राइस रेशो है इसमें अर्निंग मतलब कि जो नेट प्रॉफिट है कंपनी का पिछले एक साल में देखा जाता है, जो कंपनी का नेट प्रॉफिट है उसको डिवाइड कर दिया जाता है उसका जो भी प्राइस है, और यहाँ पर एक्चुअली प्राइस हम कहेंगे कि मार्केट कैपिटलाइजेशन, ठीक है। तो हम डिवाइड करते हैं नेट अर्निंग को मार्केट कैपिटलाइजेशन से। तो यहाँ पर जो वैल्यू आ जाती है ये वैल्यू ज्यादा से ज्यादा होनी चाहिए उस पर्टिकुलर स्टॉक से। इससे पता चलता है कि उसका जो प्राइस है उसके मुकाबले उसकी कैपिटलाइजेशन ज्यादा है कि नहीं, तो यहाँ से वैल्यू पता चलती है कंपनी की। और क्या देखते हैं, book value to price ratio. अब बुक वैल्यू क्या होती है? बुक वैल्यू होती है कंपनी का जितना भी असेट है, चाहे उसकी मशीनें हैं, उसका, उसकी जमीन है, बिल्डिंग्स हैं, जो भी है, सब कुछ टोटल मिला के माइनस उसने जो भी कर्जे ले रखे हैं उसको आप माइनस कर दीजिए। जो, जो ये कंपनी का टोटल असेट है उस असेट की देखा जाता है रेशो निकाली जाती है मार्केट कैपिटलाइजेशन के ऊपर। तो अगेन मान लीजिए कि उसके पास असेट्स कम है पर मार्केट कैपिटलाइजेशन बहुत ज्यादा है, तो इसका मतलब उसकी बुक वैल्यू से रेशो जो निकालते हैं प्राइस की वो कम हो जाती है। तो ये भी वैल्यू ज्यादा से ज्यादा होनी चाहिए, राइट। बुक वैल्यू उसकी काफी होनी चाहिए, यानी कंपनी स्ट्रांग है, उसके पास ऑलरेडी इतने सारे असेट्स हैं, पर उसके बदले में उसका मार्केट कैपिटलाइजेशन कम है। मार्केट कैपिटलाइजेशन मतलब उसका प्राइस कम है, यानी, यानी मार्केट में जो पैसा है, जो स्टॉक्स का जो इक्विटी है वो कम है ऑलरेडी, यानी कि इन दैट सिचुएशन ये जो पैसा है कंसंट्रेटेड कंपनी में ही है, ठीक है। तो इस तरह की कंपनी की वैल्यू ज्यादा होती है। उसी तरह से सेल्स टू प्राइस रेशियो, अब यहाँ पर क्या आता है, कंपनी का जो टोटल रेवेन्यू है उसको डिवाइड कर देते हैं मार्केट कैपिटलाइजेशन से। अगेन ये जो वैल्यू है ये भी ज्यादा से ज्यादा होनी चाहिए, क्योंकि कंपनी का रेवेन्यू बहुत ज्यादा है और लेकिन मार्केट में जो पैसा लगा हुआ है या मान के चलो जो स्टॉक प्राइस इसका मार्केट में है उसके हिसाब से रेवेन्यू बहुत ज्यादा है, यानी अगेन इंट्रिंसिक वैल्यू बहुत ज्यादा है। देन डिविडेंड यील्ड, अगर कोई कंपनी डिविडेंड यील्ड ज्यादा दे रही है, अगेन दैट मींस कंपनी के पास सरप्लस प्रॉफिट्स हो रहे हैं तो कंपनी डिविडेंड यील्ड दे पा रही है। तो इन सारे फैक्टर्स को मिला के एक फॉर्मूला होता है, उस फॉर्मूले को यूज करके ये स्कोर कैलकुलेट होता है जिसको जेड स्कोर कहते हैं। और ये जेड स्कोर जितना ज्यादा होता है उतना ज्यादा मैटर करता है कि वो जो स्टॉक है वो इस तरह के इंडेक्स में लिस्ट हो सकता है। पर वहां पर यह भी मैटर करता है, जैसे मैंने आपको बताया था कि उस स्टॉक की वेटेज क्या है, ठीक है, अपने इंडेक्स में उसकी वेटेज क्या है वो भी काउंट में ली जाती है जिस समय ये कैलकुलेट किया जाता है। अब ये जैसे मैंने यहाँ पे कुछ हाईलाइट्स किए हैं कमेंट्स, तो पहले वाला क्या है, weight of the stock in the index is derived by multiplying the free float market capital with the value score of the stock. जो भी वैल्यू स्कोर इसका आया उसको मल्टीप्लाई कर देते हैं फ्री फ्लोट मार्केट कैप, वही मार्केट कैपिटलाइजेशन जितनी भी है उससे मल्टीप्लाई करके, ताकि वेटेज उसकी काउंट हो जाए, ठीक है। Stock weights are capped at the lower of 5% और 5 time the weight of the stock in the index based only on the free float market capitalization. ये मैंने आपको ऑलरेडी बता दिया कि 5% की कैप रखी जाती है कि इससे ज्यादा भी किसी की वेटेज ना हो, किसी एक पर्टिकुलर स्टॉक में वेटेज ज्यादा ना हो जाए, ठीक है। और उसके बाद इंडेक्स रीबैलेंसिंग होती है सेमी एनुअल बेसिस पे, जून और दिसंबर में दो बार साल में देखा जाता है कि इसमें से कौन से स्टॉक्स ऐड करने हैं कौन से माइनस करने हैं, तो दो बार इंडेक्स की रीबैलेंसिंग होती है। कंपेयर टू द nifty 200 और Nifty 50, the Nifty 200 value 30 may offer lower volatility, बहुत इंपॉर्टेंट बात है, because of its focus on under valued companies, right, which tend to have more stable earnings and less speculative growth projections. अब ये बहुत बहुत काम किया है कि इसका हमें फायदा क्या होने वाला है, हमारा जो ये ETF होगा इसमें एक्चुअली वोलेटिलिटी कम होएगी, बिकॉज इसमें अंडर वैल्यूड स्टॉक में ही पैसा लगाया जाता है, जो स्टॉक्स ऑलरेडी प्राइस वाइज गिर चुके हैं वहीं पैसा लगाया जाता है। However this comes at the cost of possibly missing out और rapid growth phases that growth stocks may experience. अब जैसे इसमें नुकसान हमें क्या हो जाता है, नुकसान ये हो सकता है कि कई ऐसे स्टॉक्स हैं जिनका प्राइस बढ़ रहा है, उनमें हाई मोमेंटम है, वो हाई मोमेंटम वाले स्टॉक्स जो हैं उनको हम मिस कर देंगे क्योंकि हमने कहाँ पैसा लगाना है, हमने लगाना अंडर वैल्यूड स्टॉक में। पर अगर ये ETF आप कंबाइन करते हो दूसरे ETFs के साथ, जैसे मोमेंटम ETF हो गया, इनके साथ कंबाइन करते हो तो आप वहां पे भी पैसा लगा रहे हो जो मोमेंटम वाले स्टॉक्स हैं, और यहाँ पे भी लगा रहे हो पैसा जहां पर अंडर वैल्यूड स्टॉक्स हैं। इसको कंबाइन करके एक्चुअली आप बहुत ही सही पोर्टफोलियो बना रहे हो। इस तरह के पोर्टफोलियो में आपके पास दोनों तरह के स्टॉक्स हो गए, आप मार्केट में रिस्क भी ले रहे हो और साथ में आप थोड़ी सेफ्टी भी लेके चल रहे हो। इस तरह कंबाइन करके एक्चुअली आपका लॉन्ग टर्म पोर्टफोलियो बहुत अच्छा बन सकता है। तो इस स्लाइड में हम देखते हैं कि इस ETF के अगर हम पीछे के बैक टेस्टिंग के CAGR देखें कि कितने रिटर्न्स आए हैं पिछले 15 साल में, तो फर्स्ट ऑफ ऑल पिछले एक साल में, पिछले एक साल में तो इसका बहुत ही अच्छे रिटर्न आए, 81% CAGR दिया इसने। और अगर हम nifty 200 के साथ कंपेयर करें, जो nifty 200 का इंडेक्स है, तो उसने सिर्फ 38% दिया।
राइट। तो हमारे ये जो ETF है इसने ऑलमोस्ट डबल रिटर्न्स दिए हैं पिछले वन ईयर में, तो बहुत ही अच्छे रिटर्न्स और बहुत अच्छी ग्रोथ हुई है। पर अगर पिछले तीन साल की बात करें तो भी जो nifty 200 था उसने 17% रिटर्न दिए, पर इस ETF ने 43% रिटर्न दिए, अगेन डबल से भी ज्यादा। और पिछले फाइव इयर्स की बात करते हैं तो 22% दिए nifty 200 ने और 36% रिटर्न्स आए हैं इस ETF में। तो पिछले पांच साल में तो इसने बहुत ही अच्छी परफॉर्मेंस दिया, पिछले पांच साल मीन्स 2019 ऑनवर्ड्स, तो कोविड से भी पहले से हम बात कर रहे हैं। अगर लेकिन हम पीछे 10 साल या 15 साल तक जाएं तो हमारे जो रिटर्न्स आ रहे हैं nifty 200 में 15% आए थे, इसमें 16%, और 15 इयर्स में nifty 200 में 14% आए थे, इसमें 16%। तो भी रिटर्न्स जो है nifty 200 से बेटर थे। बट ऑफ कोर्स आने वाले टाइम में मार्केट कैसे परफॉर्म करती है, but what we can see is कि मार्केट जैसा भी परफॉर्म करे पर इसके जो रिटर्न है वो nifty 200 से बेटर ही आने वाले हैं, और साथ में वॉलेटिलिटी जो है वो भी nifty 200 से कम हो जाएगी। दैट मीन्स इस तरह के ETF को हम अपने पोर्टफोलियो में ऐड कर सकते हैं, क्योंकि हमारे पास जो और ETFs हैं, जो हाई रिस्क वाले ETFs हैं, उनके साथ हम इसको कंबाइन कर सकते हैं, उससे हमें सेफ्टी के साथ साथ बेटर रिटर्न्स भी मिल सकते हैं। तो इस स्लाइड में हमें ये पता चलने वाला है कि इस ETF में एक्चुअली कौन-कौन से स्टॉक्स हैं आज की डेट में। और अगर हम देखते हैं कि बहुत सारे स्टॉक्स तो पीएसयू वाले ही हैं, जैसे ओएनजीसी हो गया, एनटीपीसी हो गया, भारत पेट्रोलियम हो गया, इंडियन ऑयल हो गया, कोल इंडिया हो गया, ठीक है। और उसके अलावा कुछ और स्टॉक जैसे ग्रासिम है और वेदांता है, हिंडाल्को है, ठीक है। तो काफी सारे स्टॉक्स हैं और ये हाई डिविडेंड वाले भी स्टॉक्स हैं। और हमने देखा कि ये वो स्टॉक्स हैं जो सिलेक्ट कैसे होते हैं, बेस्ड ऑन वैल्यू, किनमें सबसे ज्यादा वैल्यू मिल रही है। पर ये अकेले ये स्टॉक्स नहीं, और भी बहुत सारे हैं, बिकॉज थर्टी स्टॉक्स में सिलेक्ट होते हैं। ये टॉप टेन आप देख रहे हो और ये वेटेज साथ में देख रहे हो कि इनकी क्या वेटेज है। अब यहाँ पर एक और इंफॉर्मेशन है जो बहुत यूजफुल है, वो ये है कि जो कंबाइन करके nifty 200 value 30 जो है उसमें आज की डेट में पीई रेशो क्या मिल रही है, आज मिल रही है 12.71, और nifty 200 की पीई रेशो क्या है 26। यानी कि हमने जैसे हमने बात की थी अंडर वैल्यूड स्टॉक्स में ही पैसा लगाया जा रहा है, और जब इससे पता चल रहा है कि पीई रेशो इतनी कम है। और पीबी रेशो देखिए आप, पीबी रेशो भी 2 है अराउंड, ठीक है, और यहाँ कितनी है 4.5। Again because long term investing अगर आप करने जा रहे हो और आप वैल्यू इन्वेस्टिंग कर रहे हो तो that means you are actually a right investor, आप राइट तरह से पैसा लगा रहे हो। हमने देखा कि बहुत बड़े-बड़े जो इन्वेस्टर्स हैं उन्होंने भी यही बात कही थी। और डिविडेंड यील्ड भी अगर आप देखते हो तो डिविडेंड यील्ड भी 3 गुना है। और वैसे आपकी नॉलेज के लिए अगर आपको नहीं पता तो ईटीएफ्स में जो डिविडेंड से पैसा आता है वो ईटीएफ्स में ही लग जाता है वापस, और इस तरह से ईटीएफ का प्राइस और कंपाउंड होता है। मतलब ये नहीं है कि आपको पैसा मिल नहीं रहा, वो पैसा आपको मिल रहा है पर ईटीएफ में डायरेक्टली वापस वो पैसा लग जाता है, ठीक है। इस तरह से अगर आप हाई डिविडेंड वाले इसमें स्टॉक्स होते हैं तो उसका आपको फायदा यह है कि ईटीएफ का प्राइस भी ज़्यादा तेजी से ग्रो होगा और वो कंपाउंड भी होगा प्राइस, ठीक है। तो लास्ट में ये सबसे इंपॉर्टेंट स्लाइड, एक्चुअली हमने पैसा लगाना है और अगर हम एसआईपी करते हैं इसमें तो हमारा पैसा कैसे ग्रो हो सकता है। मैं यहाँ पर 16% लेके चल रहा हूँ। द रीजन इज क्योंकि 15 साल में अगर हम रिटर्न की बात करते हैं, पास्ट में इसने 16% दिया है, दैट मीन अगले आने वाले 15 साल में 16% तो हमें मिल ही जाएगा और ये भी हो सकता है कि हमें 60% से ज्यादा भी मिल जाए, ठीक है। अगर हम 13,000 लगाते हैं एवरी मंथ, 13,000, और हमने कोई पैसा बढ़ाना नहीं है, हमारा कोई एनुअल इंक्रीज नहीं है, प्लेन 13,000 हमने लगाते रहना, 15 साल के लिए लगाते हैं तो हमारा 1 सीआर बन जाएगा, अज्यूमिंग कि 16% रिटर्न आ रहा है। अब मैं बहुत कंजर्वेटिव चल रहा हूँ इसमें, अगर रिटर्न्स ज़्यादा आते हैं तो डेफिनेटली ये 1 सीआर तक आप जल्दी भी पहुंच सकते हो। तो कंपाउंडिंग का तो आपको पता ही है कंपाउंडिंग का कितना बेनिफिट है, और smart beta etfs आने के बाद हम इनको smart beta etfs में अपना पैसा अगर हम डिवाइड करते हैं, लॉन्ग टर्म के लिए इन्वेस्ट करते हैं, लॉन्ग टर्म मीन्स आप 10 साल से ऊपर की बात करो, कभी भी 10 साल से कम बात मत करो, क्योंकि एक रूल है इसके ऊपर 7531 रूल है एसआईपी का। उस रूल में भी ये बताया जाता है कि 7 इयर्स के बाद ही कंपाउंडिंग दिखनी शुरू होती है, उससे पहले तो कंपाउंडिंग का असर ही नहीं दिखता। तो 10 इयर्स आपका मिनिमम होना ही चाहिए कि 10 इयर्स की आपकी इन्वेस्टमेंट हो, और जितनी ज्यादा होगी उतनी फास्ट ग्रोथ मिलेगी, बिकॉज आने वाले जो ईयर्स होते हैं, 10 इयर्स के बाद जो ईयर्स होते हैं, उन ईयर्स में कंपाउंडिंग का इफेक्ट बहुत फास्ट होता है। अगर आपने 1 सीआर बनाया, 1 सीआर बनाने में आपको 10-12 साल लग जाएंगे, पर 1 सीआर के बाद 2 सीआर बनाने में आपको हो सकता है 4 इयर्स ही लगे, और उसके बाद 2 से 3 या 2 से 4 जाने में 1 ईयर ही लगे, तो बहुत फास्ट ग्रोथ होती है। तो इसलिए कंपाउंडिंग को हमें सीरियसली लेना चाहिए, लॉन्ग टर्म इन्वेस्टमेंट में करनी चाहिए, इस तरह के ETF को हमें स्टडी करना चाहिए और हमारा पैसा हमेशा डाइवर्सिफाइड होना चाहिए, अलग-अलग ETFs के ऊपर अलग-अलग smart beta etfs हों और कमोडिटीज हों, जैसे गोल्ड हो गया, तो हमें एक अच्छा पोर्टफोलियो बनाना चाहिए, हेज्ड पोर्टफोलियो बनाना चाहिए। ठीक है दोस्तों, आई होप आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो। आप अपने दोस्तों के साथ जरूर शेयर कीजिएगा, वीडियो को लाइक कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, और हम मिलते हैं इस तरह के एक और वीडियो में। जय हिंद।